नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Netizen Tutor पर स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं total CPT and non CPT post in CGL 2022। Video start करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो किसी भी एग्ज़ाम से जुड़ी latest update पाने के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। साथ ही दोस्तों, आप किसी भी अदर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, railway, SSC, UP triple S C, banking, किसी भी एग्ज़ाम से जुड़ी latest update पाने के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस बार आपका सीजीएल का जो पैटर्न था चेंज किया गया था, जिसमें कि आपकी लास्ट टाइम ऐसा होता था दोस्तों कि जो आपकी सीपीटी पोस्ट होती थी सिर्फ और सिर्फ उनके लिए आपका टाइपिंग का क्राइटेरिया रखा जाता था। बट इस बार ऐसा हुआ है कि सभी कैंडिडेट्स ने टाइपिंग की है और यहाँ पर दोस्तों टाइपिंग की आपकी दो कट ऑफ निकाली जाएंगी। जो आपकी सीपीटी पोस्ट है उनके लिए हायर क्राइटेरिया रखेगा रह, रहेगा क्वालिफाई करने के लिए, और जो आपकी नॉन सीपीटी पोस्ट हैं दोस्तों उनका क्राइटेरिया अलग रहेगा। सेम दोस्तों आपका कंप्यूटर में है, अगर आप सीपीटी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो कंप्यूटर का हाई आपको मार्क्स लाने होंगे। अगर नॉन सीपीटी पोस्ट है तो वहाँ पर आपके कंप्यूटर का जो स्कोर है वो आपका लो क्वालिफाइंग रहेगा। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कौन सी सीपीटी पोस्ट है और कौन सी आपकी नॉन सीपीटी पोस्ट है। तो चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये है दोस्तों आपके डिपार्टमेंट और ये है आपकी नेम ऑफ द पोस्ट, साथ ही किस ग्रुप से आपकी वो पोस्ट बिलोंग करती है और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज उस पोस्ट में कितनी है। साथ ही दोस्तों वो पोस्ट सीपीटी है, अगर सीपीटी है तो उसमें सीपीटी लिखा है, अगर सीपीटी नहीं है तो उसमें एनए लिखा है। अगर दोस्तों जिस भी पोस्ट के आगे आपका सीपीटी लिखा है उसमें जो आपका टाइपिंग का की स्ट्रोक होना चाहिए दोस्तों, वो जैसा कि आप सभी जानते हैं सिर्फ फाइव परसेंट एरर अलाउड है अगर आप सीपीटी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो। अगर आपका इससे ज़्यादा एरर हो जाता है टाइपिंग में तो आप सीपीटी पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे। साथ ही दोस्तों ऐसा ही आपका सेम कंप्यूटर में है, जो नॉन सीपीटी पोस्ट है उनके लिए आपका कंप्यूटर का जो क्वालिफाइंग मार्क्स है वो है आपका एटीन। अगर आपके एटीन मार्क्स हैं जनरल कैटेगरी से तो दोस्तों आप नॉन सीपीटी पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। बट अगर आपके अगर बट अगर आप सीपीटी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर जो कंप्यूटर का क्राइटेरिया है, हालांकि अभी एसएससी ने बताया नहीं है कि सीपीटी पोस्ट के लिए कितनी कट ऑफ जाने वाली है कंप्यूटर की, बट हाँ दोस्तों आपकी कट ऑफ ट्वेंटी फाइव के अप्रॉक्स ही रहेगी सीपीटी पोस्ट के लिए। तो अगर आपका इतना मार्क्स है ट्वेंटी फाइव कंप्यूटर में तो दोस्तों बिल्कुल आप सीपीटी पोस्ट के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, इससे ज़्यादा हाई नहीं जाएगी, ट्वेंटी फाइव लास्ट है। बाकी दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, ये आपका सीपीटी पोस्ट है, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, जिसमें आपकी ये टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज आप यहाँ देख सकते हैं। ये दोस्तों आपकी तीनों सीपीटी पोस्ट है। इसमें आपको मिनिमम 1900 की, की स्ट्रोक की नीड्स रहती है। बाकी जो आपकी अदर नॉन सीपीटी पोस्ट है, अगर आपका उसमें 1600 की स्ट्रोक भी बिल्कुल सही से आप कर कर आए हो, एक्यूरेसी मेंटेन रखते हुए, तो भी आप नॉन सीपीटी पोस्ट के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, आप उसमें क्वालिफाई कर लेंगे। बट सीपीटी पोस्ट के लिए आपको मैक्सिमम मिनिमम 1900 की स्ट्रोक बिल्कुल आपके करेक्ट होने चाहिए, बस 5% का एरर वहाँ पर अलाउड है। नेक्स्ट दोस्तों आपकी जो सीपीटी पोस्ट हैं आप यहाँ देख सकते हैं, inspector, central excise, preventive inspector, examiner inspector, assistant, assistant in ministry of mines, assistant in Indian meteorological, ये सभी दोस्तों आपकी सीपीटी पोस्ट है। Executive assistant in central board, साथ ही दोस्तों एक आपकी ये है सीपीटी पोस्ट, पोस्टल असिस्टेंट और sorting assistant in department of post. तो ये सभी आपकी सीपीटी पोस्ट है जिसमें आपका जो कंप्यूटर का कट ऑफ है हाई रहेगा और साथ ही जो आपका टाइपिंग का क्राइटेरिया है वो भी दोस्तों इसमें हाई रहेगा। सिर्फ आप इसमें पाँच परसेंट एरर कर सकते हैं, यानी मिनिमम आपको नाइनटीन हंड्रेड की स्ट्रोक बिल्कुल करेक्ट यहाँ पर होने चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल हो सकते हैं, अदरवाइज़ आप सीपीटी पोस्ट से बाहर हो जाएंगे। बाकी दोस्तों आपका यहाँ यूडीसी भी है जो कि आपका सीपीटी पोस्ट में आता है, और साथ ही आपके tax assistant in central board of direct. तो दोस्तों ये सभी थी आपकी सीपीटी पोस्ट जिनके लिए आपका कट ऑफ का क्राइटेरिया हाई रहेगा, और बाकी जो अदर नॉन सीपीटी पोस्ट है उनका कट ऑफ का जो क्राइटेरिया है आपका डिफरेंट रहेगा। तो यहाँ पर अगर आपका कंप्यूटर में मार्क्स 18 है तो यहाँ पर आप नॉन सीपीटी पोस्ट के लिए एलिजिबल हो जाते हो, बट अगर आपका 25 या फिर इससे ज़्यादा नंबर है तो आप सीपीटी पोस्ट के लिए भी एलिजिबल हो जाएंगे। बाकी दोस्तों 2023 वाला नोटिफिकेशन आपका आने वाला है नेक्स्ट मंथ, तो आप अच्छे से अपनी प्रिपरेशन करते रहें। वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।